हेलो मेरे प्यारे व्यूअर्स, तो कैसे हो आप सभी। आपका स्वागत है आपके अपने favourite gaming YouTube channel Game Definition में। दोस्तों ये रहा मेरा रूम जहां पर मैं रहता हूं। तो चलो हम जरा बाहर देखते हैं। वाओ फ्रेंड्स, बाहर का मौसम तो बहुत ही सुहावना है। मुझे याद आया कि मुझे तो वकील केन रोजनबर्ग से मिलने जाना है। वो ऑफिस में मेरा इंतजार कर रहा होगा। तो हम जल्दी से उसके पास चलते हैं, क्योंकि कल रात से वह बहुत ज्यादा डरा हुआ है। तो मैं फटाफट इस गाड़ी में बैठ जाता हूँ। लॉयर केन रोजनबर्ग से मिलने के लिए मुझे मैप में दिख रहे एल वाले निशान पर पहुंचना होगा। मुझे यहाँ सड़क पर ध्यान से गाड़ी को चलाना होगा, क्योंकि यहाँ के लोग बेपरवाह गाड़ी चलाते हैं और किसी को भी ठोक देते हैं। केन से मिलने के लिए मुझे लेफ्ट में मुड़ना होगा। दोस्तों यहाँ वाइस सिटी में आपको बहुत सारी गाड़ियां चलाने को मिलेंगी। मैं सामने दिख रहे बगीचे में से शॉर्टकट ले लेता हूँ। ये लीजिए, हम पहुंच भी गए हैं केन रोजनबर्ग के पास। तो मैं जल्दी से इस पिंक गोले में जाकर खड़ा हो जाता हूँ।
तुमने मुझे कहा था कि जाकर सो जाओ, मगर डर के कारण मुझे पूरी रात नींद ही नहीं आई और मैं इसी कुर्सी पर बैठा रहा। कल की डील एकदम खराब हो गई। हम कितने बड़े मूर्ख हैं। अब वो बड़े बड़े गुंडे यहाँ आएंगे और मुझे गोली मार देंगे। ये मेरे साथ क्या हो रहा है? मैंने इसलिए वकालत की पढ़ाई नहीं की थी कि एक दिन कुत्ते की मौत मारा जाऊं। तुम क्या सोच रहे हो टॉमी?
तुम बहुत बोलते हो केन, चुपचाप वहीं बैठ जाओ और मेरी बात सुनो। तुम सबसे पहले ये पता लगाओ कि उस डील को बिगाड़ने में किसका हाथ था और फिर मैं उसे मार डालूंगा।
वाह टॉमी, ये एक अच्छा आइडिया है। नहीं, ये तो एक शानदार आइडिया है। मुझे सोचने दो। यहीं पास में एक retired colonel Juan Garcia Cortez रहते हैं। उन्होंने ही इस डील को शहर के बदमाशों की नजर से दूर वहां अरेंज करवाया था। अच्छा, अब मेरी बात ध्यान से सुनो। वो समुद्र के किनारे अपनी आलीशान बोट पर एक पार्टी कर रहा है और उस पार्टी में वाइस सिटी के सभी जाने माने लोग मौजूद होंगे। ये देखो, मेरे पास भी उस पार्टी का इनविटेशन आया हुआ है, लेकिन मैं उस पार्टी में नहीं जाऊंगा।
तुम चुपचाप यहीं बैठे रहो, मैं अपने आप चला जाऊंगा।
हे रुको, मुझे भी तुम्हारे ये कपड़े पहनने का अंदाज अच्छा लगता है, मगर ये अमीरों की पार्टी है, इसलिए तुम्हें कुछ अच्छा पहनकर वहां जाना चाहिए।
मेरे इन कपड़ों में क्या खराबी है?
सुनो, तुम मेरा कार्ड लेकर राफेल के शोरूम में जाओ, उसे कहना मैंने तुम्हें भेजा है, वो तुम्हें अच्छी ड्रेस दे देगा। चलो अब जल्दी जाओ।
पता नहीं फ्रेंड्स, रोसेनबर्ग को मेरी इस ड्रेस में क्या कमी लग रही है, मगर फिर भी हम उसकी खुशी के लिए राफेल के शोरूम में चलते हैं। मुझे मैप में दिख रहे शोरूम पर जाना होगा। मैं जल्दी से गाड़ी को उस दुकान की तरफ ले जाता हूँ। मुझे गाड़ी को थोड़ा ध्यान से चलाना होगा, क्योंकि अगर एक्सीडेंट हो गया तो मैं पार्टी के लिए लेट हो जाऊंगा। मैं यहाँ से गाड़ी को लेफ्ट मोड़ लेता हूँ और अब यहाँ आगे से राइट में मोड़ लेता हूँ। ये लीजिए दोस्तों, हम पहुंच गए हैं राफेल के शोरूम पर। तो मैं जल्दी से इस पिंक गोले में जाकर खड़ा हो जाता हूँ।
वाओ फ्रेंड्स, इन नए कपड़ों को पहनकर तो मैं राजा बाबू लग रहा हूँ। वाओ, क्या अमेजिंग बाइक है। दोस्तों, मेरी ये गाड़ी तो बहुत धीरे चलती है, क्यों ना हम इस चमचमाती बुलेट बाइक को लेकर चलें।
मेरी बाइक छोड़ चोर कहीं के।
दोस्तों, ये बाइक वाला तो नाराज हो गया है, मैं जल्दी से इस बुलेट को भगाता हूँ। हम फटाफट इस सामने वाले शॉर्टकट में से बाइक को ले चलते हैं। दोस्तों, मुझे लगता है कि आज तो पार्टी में मुझे उस इंसान के बारे में पता चल जाएगा जिसने मेरी डील को बर्बाद कर दिया है। तो मैं जल्दी से इस मोटरसाइकिल को मैप में दिख रहे पिंक निशान पर ले चलता हूँ। ये लीजिए दोस्तों, मैं जल्दी से इस बाइक को पिंक गोले में रख देता हूँ।
तुम्हारा स्वागत है नौजवान। मैं जानता हूँ कि तुम केन रोजनबर्ग की तरफ़ से यहाँ आए हो। मैं आशा करता हूँ कि कल वाले हादसे के बाद उसकी तबीयत ठीक ही होगी। अच्छा, ये बताओ तुम्हारा नाम क्या है?
मैं टॉमी वर्सेटी हूँ और केन की तो डर की वजह से फटके फ्लावर हो गई है।
चलो छोड़ो, ये बताओ तुम यहाँ क्या करने आए हो?
मुझे मेरे माल और पैसे के बारे में जानना है।
अभी इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, मगर मेरे छोकरे लोग जल्दी ही इसका पता लगा लेंगे। इन कामों में थोड़ा टाइम तो लग ही जाता है। हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले मैं तुम्हें अपनी लड़की से मिलवाता हूँ। हे Mercedes, तुम जरा इधर आओ और मेहमानों का ध्यान रखो, तब तक मैं कुछ ज़रूरी काम कर लेता हूँ।
जी ज़रूर पापा, तुम यहाँ पर नए लगते हो। चलो मैं तुम्हें वाई सिटी के कुछ खास लोगों के बारे में बताती हूँ। वो देखो, वहाँ पर हमारी वाई सिटी के मशहूर नेता के साथ खड़ी है सिलिकॉन स्टार कैंडी, और उनके साथ में खड़ा है केंट पोल, जो कि एक सिंगर है। और इस तरफ़ खड़े हैं मशहूर बिजनेसमैन, इनका वाइस सिटी में बहुत बड़ा कारोबार है।
और वो नंगा पुंगा कौन है?
वो है लव फिस्ट बैंड का मेन सिंगर जज टोरेंट, इनका म्यूज़िक बैंड भी बहुत मशहूर है। और इस तरफ़ है वाई सिटी के सबसे बातूनी लोगों की टोली, इनमें से एक है पापा का राइट हैंड गोंजाल्विस, और उसके साथ खड़ा है मशहूर फ़िल्म डायरेक्टर स्टीव स्कॉट।
आपको वो सीन याद है जब कार आपस में टकरा गई और कारों का नामो निशान ही नहीं रहा?
हे कर्नल, तुम्हारी पार्टी तो बहुत शानदार है। हा हा हा, मुझे देर से आने के लिए माफ़ कर देना।
ओह रिकार्डो, मैं तो तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था।
अब मैं तुम्हें क्या ही बताऊँ यार, आजकल धंधा बहुत ही मंदा चल रहा है, मगर दोस्तों के लिए तो टाइम निकालना ही पड़ता है।
मर्सिडीज, वो मोटा सा आदमी कौन है?
हे मर्सिडीज बेटा, यहाँ आओ।
डियाज अंकल, अभी मैं अपने नए दोस्त को शहर घुमाने जा रही हूँ, आपसे बाद में मिलूँगी। जल्दी चलो यहाँ से और मुझे क्लब पर छोड़ देना।
तो चलो दोस्तों, हम जल्दी से मर्सिडीज को क्लब तक छोड़ देते हैं। आ जाओ मर्सिडीज, जल्दी से मेरी बाइक पर बैठ जाओ।
हाँ जरूर टॉमी, क्या तुम अब से मेरे पापा के लिए काम करोगे?
हाँ जरूर, उनके साथ काम करके मुझे खुशी होगी।
तुम्हें पता है एक अमीर और पावरफुल पापा की परी होना कितना मुश्किल है।
हाँ, तुम सच में बहुत किस्मत वाली हो, हर कोई तुम्हारी तरह इतना लकी नहीं होता। चलो छोड़ो इन बातों को, हम तुम्हारे पोल पोजीशन क्लब पर पहुंच गए हैं।
ओके बाय टॉमी, मैं तुमसे बाद में मिलूंगी, तब तक अपना ध्यान रखना।
वाओ फ्रेंड्स, हमने इस आसान से मिशन को कंप्लीट कर लिया है और इसके लिए हमें सौ डॉलर भी मिल गए, मजा ही आ गया। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको अपनी वाइस सिटी की थोड़ी सैर करवा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की वीडियो देखकर मजा आ गया होगा। इसलिए अब जल्दी से अपने कर्तव्य को निभाइए और इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। और दोस्तों, ये जो लाल वाला सब्सक्राइब का बटन है ना, चाहे इसको बंदूक से गोली मारकर फोड़ डालो या फिर मर्सिडीज की पप्पी दिलवा दो, मुझे नहीं पता, बस वो बटन दब जाना चाहिए। और स्क्रीन पर आपको हमारी और भी धमाकेदार वीडियोस दिख रही होंगी, आप उन्हें भी जरूर देखिए। तो ओके फ्रेंड्स, आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत, लव यू सभी को।